हेलो एर्वण आम अविश्यक और जैसे कि मैं चैनल के नाम है साइंटिक प्रेडॉक्स मैं आज आप सभी लोगों के लिए ऐसी प्रेडॉक्स लेकिया हूं जिसे जुनकर आप सभी का दिमाग खराब हो जाएगा अगर आपने इसल मिलना है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में इट करते हैं ताकि न्यूव अपडेट्स आप से मिस्टना हो जाएँ तो नाओ लेट्स स्टार्ट इट आज ये परेडॉक्स का नाम है इंफिनिटी होटल परेडॉक्स उससे पहले इंफिनिटी की कुछ प्रॉपर्टीज जान लेते हैं इंफिनाइट मींज अमाउंट अफ सम्थिंग विच इंफिनाइट मतलब माल लेते हैं आपके पास इंफिनाइट नंबर ऑफ बॉल्स हैं तो अगर आप इंबॉल्स को इंडिविजुएली गिन्ने कोर्श करेंगे तो आपको इंफिनाइट अमाउंट अफ टाइम लगेगा इंबॉल्स को स्टोर करने के लिए और एक जिगा से दूसी जिगर ले जाने के लिए जो हमें स्पेस और अनर्जी लगेगी वह भी इंफानाइट ही होगी वन को जियो जिट करने पर भी infinite आता है और जिस चीश को science mathematically नहीं प्रूफ कर पाती है उन equations में चारतर आंसर infinite ही आते हैं जैसे कुछ scientists यह मानते हैं कि expansion of universe after some time of big bang is infinite और Einstein की theory of relativity यह कहती है कि किसी भी massive object को speed of light तक accelerate करने के लिए हमें infinite amount of energy जाहिए तो यह सब सुन्दें किना अजीव लगता है राइट पर कुछ ऐसी properties है infinite इसी infinite को easily समझने के लिए देविड हलवर्ट ने 1924 में एक thought experiment किया जैसे समझना easy नहीं है और इसी paradox का नाम है countably infinite guest से भर गए और उसी रात एक passenger आया पैसेंजर ने गुड़्डू से का भाईया हपका का कोई रोम मिल सकता है है और यह दोड से अप्र ठक्या हुआ है पैर और सब तोड़ रगा है चलते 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 गुड़्डू ने का ओ क्यों ने जी जी रोम लेका आपको रोम तो कभी नहीं लोटके आंदे हैं और फिर गुड़्डू रोम नंबर टू में गया और इसने रोम नंबर टू के guest सिखा ओ पापा जी तुसी रोम नंबर थ्री में चले जाओ इस रोम के पापा जी मेरे मतलब guest थोड़े गुस्यव लग रहे थे इस रोम के guest ने यह पजबार हम कहा है को रोम नंबर थ्री में जाएगा नितीश का phone लगा हो जाएगा अब हैं कि सरकार हिलाते हैं पर गुड़्डू यह बहुत दिमादा चंड चला था उसने अपनी चलाकी से इस guest को रोम नंबर थ्री में shift कर दिया ऐसे उसने थर्ड रोम वाले guest को फॉ 10 प्लस वन नंबर वाले room में shift कर दिया यहां पर n का मतलब है natural number जैसे की 1,2,3,4,5,6 and so on मतलब अगर कोई bus आजए जिसमें 10 passenger है तो वो room नंबर 1 वाले guest से कहेगा कि आप 10 प्लस 1 यानि 11 नंबर वाले room में shift हो जाईए और अगले दिन है ऐसी bus आज जो कि countably infinite long length की थी और उ आज से हर एक passenger को एक room दिना तो वो भी बिना किसी overlapping गी मतलब एक room में सिर्फ एक ही guest दे सकता है तो गुड्डू नी दिमाग लगाया उसने room number 1 वाले guest को room number 2 में room number 2 वाले guest को room number phone में room number 3 वाले guest को room number 6 में यानि हर n number वाले room guest को उसने n into number वाले room में shift कर दिया इससे जितने इसे भी और नमर वाल rooms ते वो खाली हो गए और क्योंकि यह infinity hotel है तो इसमें number of odd rooms और number of even rooms दोनों ही infinite है और अब गुड्ड ने सारे countably infinite passengers को उन और rooms में फिल कर दिया तो अब सारे passenger भी खुश, hotel का owner भी खुश और अपना गुड्डू यानि hotel का manager भी खुश पर इनकी यह दिखने वाली नहीं थी, तीसरे ही दिन गुड्डू ने बाहर देखा कि countably infinite bus आ रही हैं जो कि countably infinite long length किये हैं और हर bus में countably infinite passengers हैं और उसे हर एक passenger को एक room देना थो बिना किसी overlapping के और अगर उसने ऐसे नहीं किया तो उसे countably infinite rupees का नुकसान हो जाएगा और उस hotel का owner उसे नौक prime numbers होते हैं उनकी जो powers होती हैं वो कभी overlap नहीं करती हैं अगर आप यह नहीं जानते कि prime numbers क्या होते हैं तो मैं बता दो कि prime numbers ऐसे numbers होते हैं जो कि केवल खुड से या फिर वन चे डिविजबल होते हैं जैसे कि 2,3,5,7,11,13 एक्सेक्रा एनिवे तो यूकली नहीं यह prime numbers होते हैं उनकी जो powers होती हैं वो कभी overlap नहीं करती हैं जैसे कि आप इस image में देख सकते हैं कि यह जो prime numbers हैं उनकी power overlap नहीं करती हैं तो आप गुड्डू ने hotel के सारे guests को 2 की power value rooms में shift कर दिया जैसे कि 4,8,16,32,64,108,256,512, etc. तो आप बारी आती है bus के passengers को hotel में shift करने की तो rooms allowed कर दिये second bus के passengers को उसने next prime number यानि powers of 5 के room allowed कर दिये ऐसे ही उसने third bus को powers of 7,4th bus को powers of 11,5th bus को powers of 13,6th bus को powers of 17, and so on. इस technique से कुछ ऐसे भी rooms से जो कि खाली रहे जैसे कि room number 6, room number 12, etc. क्योंकि यह किसी भी prime number की powers में नहीं आते हैं तो यह rooms खाली रह गए पर hotel के manager की match इतनी अच् infinity word के साथ में एक word जुडा था countably, इसका मतलब होता है the lowest level of infinity, जिसे डेविट हलबर्ट अलाफ 0 कैसे है, इस वीडियो में हमने जितने भी चीज़ें उन सब को count और calculate करने के लिए हमने natural numbers का use किया था, जैसे कि 1, 2, 3, 4, 5, 6, इन numbers के साथ में infinity की calculation को समझना आसान है, जैसे कि हम जानते हैं कि natural numbers में सबसे पहले 1 आता है, फिर 2, 3, 4, 5, 6, and so on, तो इन numbers को arrange करने का एक system है, जबकि इसी जिगा प्रक्षियल numbers की आगर बात करें तो उन में different different numbers, different different types से arrange रोते हैं, जिसकी बड़े से उनके साथ calculation करना infinity की बहुत ही ज्यादा मुश्किल है, और इनका real life में possible होना भी बहुत मुश्किल है, जैसे कि अगर हम किसी room को गिनना है, तो हम उसे one गिनेगे, ना कि one by two, या फिर one by three, क्योंकि ये possible नहीं है, तो ये वीडियो देखका, अगर आपको दिमाग खराब हुआ, तो दूसरों को भी send करें, और उनका भी दिमाग खराब करें, और